हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का SBSV Academy के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम diploma in electronics engineering third semester syllabus के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की ये वीडियो और जानते हैं कि आपको electronics engineering 3rd semester में क्या-क्या सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं। तो दोस्तों, अब हम देख लेते हैं कि आपको electronics engineering 3rd semester में कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं। तो सबसे पहला जो सब्जेक्ट है applied math third, electrical engineering second. दोस्तों, इसको हम डबल ई सेकेंड के नाम से भी जानते हैं। Environmental studies, electronic devices and circuit. दोस्तों, आपने सेकेंड सेमेस्टर में इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट एंड डिवाइस के बारे में पढ़ा होगा, लेकिन इसमें आपको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस और सर्किट्स के बारे में पढ़ना होगा। Electronics workshop, Digital Electronics और यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज। दोस्तों, इसमें आपको केवल 5 ही सब्जेक्ट्स पढ़ने होंगे जिनके कि आपको एग्ज़ाम देने हैं, जिसमें applied math third, electrical engineering second, environmental studies, electronic devices and circuits और Digital Electronics. दोस्तों, इसमें इतने ही सब्जेक्ट्स का एग्ज़ाम लिया जाएगा। और जो इलेक्ट्रॉनिक वर्कशॉप है, लैब्स होती हैं और इसका केवल ही वाइवा होता है। और जो यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज होती है दोस्तों, केवल प्रैक्टिकल्स होता है। तो दोस्तों, अब हम इसे विस्तार से समझ लेते हैं कि इसका मार्क डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से किया जाता है। दोस्तों, अब हम देख लेते हैं मार्क डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। मार्क डिस्ट्रीब्यूशन को देखने से पहले हम इसके फॉर्मेट को समझ लेते हैं कि इसका फॉर्मेट किस प्रकार होता है। दोस्तों, इधर हमारे जो होते हैं वो सब्जेक्ट होते हैं और इधर study scheme period per week, मतलब एक वीक में आपको कितने लेक्चर्स और कितने प्रैक्टिकल लेने हैं। और ये हमारा जो होता है मार्क इन एवोल्यूशन स्कीम, इसमें हमारे इंटरनल और एक्सटर्नल मार्क्स होते हैं। तो दोस्तों, अब हम समझ लेते हैं कि मार्क डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार किया जाता है। तो सबसे पहले देख लेते हैं अप्लाइड मैथ थर्ड के बारे में। दोस्तों, इसमें आपको 5 लेक्चर पर वीक लेने रहेंगे, जिसमें आपको इंटरनली 20 मार्क और एक्सटर्नल मार्क 50 नंबर्स का होगा, जो कि आपका एग्जाम लिया जाएगा वो 50 नंबर का होगा। तो इसके जो टोटल नंबर होंगे वह 70 नंबर होंगे। सेकंड है Electrical Engineering सेकंड। दोस्तों, इसमें आपको 4 लेक्चर और 4 प्रैक्टिकल पर वीक लेने रहेंगे, जिसमें आपको इंटरनली टोटल 50 नंबर दिए जाएंगे, जिसमें कि आपको थ्योरी के 20 और 30 प्रैक्टिकल के नंबर दिए जाएंगे। और इसमें जो एक्सटर्नल मार्क होंगे उसमें आपको 50 नंबर का थ्योरी और 50 नंबर का प्रैक्टिकल लिया जाएगा, जिसके कि टोटल नंबर 150 होंगे। थर्ड सब्जेक्ट है इन्वायरमेंटल स्टडीज़। दोस्तों, इसमें आपको 3 लेक्चर और 2 प्रैक्टिकल पर वीक लेने रहेंगे, जिसमें आपको इंटरनली 30 मार्क दिए जाएंगे, जिसमें कि आपको 20 नंबर थ्योरी के और 10 नंबर प्रैक्टिकल्स के होंगे। और एक्सटर्नल मार्क 50 नंबर का थ्योरी एग्ज़ाम होगा और 20 नंबर प्रैक्टिकल के दिए जाएंगे। तो जो आपके टोटल मार्क होंगे वह 100 नंबर होंगे।
और हमारा फोर्थ सब्जेक्ट है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस एंड सर्किट्स। दोस्तों, इसमें आपको छः लेक्चर्स और छः प्रैक्टिकल्स पर वीक लेने रहेंगे, जिसमें आपको इंटरनल मार्क पचास नंबर दिए जाएंगे, जो कि बीस नंबर थ्योरी और तीस नंबर प्रैक्टिकल्स के मिलेंगे। और इसका जो एग्ज़ाम होगा वह पचास नंबर का होगा और जो प्रैक्टिकल वह भी पचास नंबर का होगा। तो इसके जो टोटल मार्क होंगे वह एक सौ पचास मार्क्स होंगे। नेक्स्ट सब्जेक्ट है इलेक्ट्रॉनिक वर्कशॉप। दोस्तों, इसमें आपका कोई भी लेक्चर्स नहीं होता है। इसमें आपके छः प्रैक्टिकल पर वीक होते हैं, जिसमें आपको इंटरनली चालीस मार्क और एक्सटर्नली साठ मार्क दिए जाते हैं, जो कि टोटल सौ मार्क्स का होता है। दोस्तों, जो इलेक्ट्रॉनिक वर्कशॉप होता है इसका कोई भी एग्ज़ाम नहीं होता है, इसका केवल प्रैक्टिकल्स ही होता है। नेक्स्ट सब्जेक्ट है Digital Electronics. दोस्तों, इसमें आपको चार लेक्चर और चार प्रैक्टिकल पर वीक लेने रहेंगे, जिसमें आपको इंटरनली पचास मार्क, जिसमें कि थ्योरी बीस नंबर और प्रैक्टिकल तीस नंबर का होगा। इसी प्रकार एक्सटर्नल में जो थ्योरी होगा वो पचास नंबर का एग्ज़ाम होगा और पचास नंबर प्रैक्टिकल के होंगे। तो इसके जो टोटल मार्क्स होंगे वह एक सौ पचास मार्क्स होंगे। दोस्तों, हमारा लास्ट सब्जेक्ट है यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज। दोस्तों, इसमें आपको दो लेक्चर और एक प्रैक्टिकल पर वीक लेने रहेंगे, जिसके आपको इंटरनली बीस मार्क और एक्सटर्नली तीस मार्क मिलेंगे, जो कि टोटल पचास नंबर का होगा। दोस्तों, इसमें आपको केवल प्रैक्टिकल्स के ही मार्क्स दिए जाते हैं। और दोस्तों, जो एस सी होता है उसमें एक प्रैक्टिकल पर वीक लेना रहेगा, जो कि इंटरनली तीस नंबर्स का होता है। दोस्तों, जो एस सी होता है वो आपका प्रत्येक सेमेस्टर में होता है, जिसके कि तीस मार्क्स होते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार जो हमारे टोटल मार्क होते हैं वह आठ सौ मार्क्स हो जाते हैं, जिसमें जो एक्सटर्नल मार्क्स होते हैं वह पाँच सौ दस होते हैं, जिसमें प्रैक्टिकल के दो सौ साठ और जो हमारा एग्ज़ाम होता है वह दो सौ पचास नंबर्स का होता है। और इसके जो इंटरनल मार्क होते हैं वह दो सौ नब्बे मार्क्स होते हैं। तो इस प्रकार इसके जो टोटल मार्क्स होते हैं वह आठ सौ मार्क्स हो जाते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।